बितरवार के ग्राम चर्खा में सरकारी भूमी पर कबजा करने की मनसा से एक बार फिर डॉक्टर भीम राओ अमबेटकर की प्रतिमा रख कर हंगामा किया गया इस जमीन पर नल जड योजना की तंकी बनाने के लिए सुक्रवार को टीम पहुँची थी जिसके बाद रात में प्रतिमा लगा दी गई सनिवार सुबह जब पुलिस प्रसासन की टीम ने मौके पर जाकर प्रतिमा हटाई तो लोगों ने हंगामा कर दिया छटो पर से पुलिस के बाहनों पर पत्राव किया गया जिससे दो गाड़ियों की कांच तूट गया कुछ पुलिस वालों को हलकी चोटे भी आई है हंगामे की सूचना पर कलेक्टर कॉसले विक्रम सिंग वा SSP अमिद सांगी मौके पर पहुँचे करेक्टर ने बताया कि लोगों को समझाया गया कि टंकी भी ग्रामीडों के लिए ही है जमीन पर किसी जनपत सदसे ने कबजा कर रखा था लोगों को समझाया है कि प्रतिमा इस्थापित करने के लिए विध्वत आवेदन दे उचित जगह पर प्रतिमा इस्थापित की जाएगी भितरवार की चर्खा में सरवे क्रमांग 34 की तीन बीघा की लगभग सास की भूमी है जिस पर पंचायत भवन के अलावा नलजल योजना की टंकी निर्मान कारी के लिए सुक्रवार को जेसी भी पहुँची थी काम सुरू होने की हलचल देख वहां लोगों ने रात में अंबेटकर की प्रतिमा लगा दी सुबह काफी लोगों की भीड पहुँच गई SDM अस्विनी रावत के साथ थाना प्रभारी प्रसान सर्मा मौके पर पहुँचे और संबंधिल जाटव समाज के लोगों को समझाने का प्रयास किया जब नहीं माने तो प्रतिमा को कबजे में लेने की कारेवा ही शुरू की यह देख लोग भड़क गए और छटों से पत्थर फेकने शुरू कर दिया कुछ लोगों ने लाठियां भी चलाई पत्थराव में कुछ पुलिस कर्मियों को हलकी चोटे भी आई है वही वाहन भी छतिग्रस्त हो गया है उसके बाद पुलिस ने सकती बरतिते हुए हंगामा करने वालों को खदेर दिया वा प्रतिमा को अपने कबजे में ले लिया उसके बाद लोगों ने भीतरवार थाने पहुँच कर भी हंगामा किया महौल को बिगरता देख लोगों ने दुकाने बंद करनी कलेक्टर कॉसलीन विक्रम सिंग, ग्वालियर ग्रामीर, एडियम, एचबी सर्मा, एससपी, अमित्सांगिय, डिसनलसपी, जैराज, कुबेर, भितरवार पहुँचे कलेक्टर ने समझाइज दी कि बिधिवत आवेदन करें तो पाँच दिन के अंदर अनुमती प्रदान करते ही उचितिस्थान पर मूर्ती स्थापित कर दी जाएगी कुछ लोगों का कहना है कि भूमी पर प्रतिमा लगाने के संबंध में ग्राम पंचायत द्वारा पूर्व में प्रस्तावित किया गया था जिसके आधार पर मूर्ती की स्थापना की गई थी